फ्रेंड्स, आज हमारे किचन में बनने वाली है गेहूँ के आटे की रोटी की तवा पिज्जा। बहुत ही सिंपल तरीका है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। टेस्टी के साथ साथ ये हेल्दी भी है क्योंकि गेहूँ के आटे से बनी है। तो अगर आपके भी घर में बच्चे बड़े सभी पिज्जा की जिद करते हैं, इस तरह से आप तवा पिज्जा बनाकर खिला सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है, झटपट बनकर रेडी भी हो जाती है। तो चलिए बिना देर के हुए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए देखिए हमने एक बड़ी सी रोटी ली है। आप चाहें तो बची हुई रोटी भी ले सकते हैं या फ्रेश ताज़ा रोटी भी बना सकते हैं। बहुत बासी रोटी नहीं लीजिएगा इसके लिए, फ्रेश ही रोटी रहे तो भी अच्छी है। बस इस रोटी के ऊपर अब हमें कुछ चीज़ों को लगानी है। सबसे पहले मैं इसमें लगा रही हूँ मेयो। तो ये ऑप्शनल है, लेकिन अगर लगाते हैं तो इसका टेस्ट और स्वाद और भी बढ़ जाता है। तो बस इसमें दो बड़ी चम्मच हम मेयो चारों तरफ रोटी पे स्प्रेड कर देंगे। और फ्रेंड्स कुछ ट्रिक्स हैं, उसे आप ज़रूर फॉलो करिएगा, तभी आपकी पिज्जा इतनी टेस्टी और मज़ेदार बन पाएगी। और ये हमने लिया है टोमेटो सॉस। थोड़ी सी इसमें अगर आप रेड चिली सॉस मिला लेते हैं तो थोड़ा सा टेस्ट और बढ़ जाता है। तो मैंने टोमेटो सॉस और चिली सॉस को मिक्स करके लिया है। इसे भी हम चारों तरफ रोटी पे स्प्रेड कर देंगे। थोड़े थोड़े हमने ये स्लाइसेस लिए हैं चीज़ के, इसे आप तोड़कर चारों तरफ रोटी पर फैला लीजिए। और कुछ वेजीज लिए हैं, जो मनपसंद वेजीज हो आप ले सकते हैं। मैं टमाटर, शिमला मिर्च, गाजर और प्याज ले रही हूँ। लंबे लंबे स्लाइसेस में हमने काट लिया है। बस एक एक करके हम सारे इस तरह से वेजीज़ को इस पे सजा देंगे। तो बहुत सारे वेजीज़ हैं जो अगर आपको पसंद है उसे इस्तेमाल कीजिए। आप इसमें पनीर, स्वीट कॉर्न, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसे आप डाल सकते हैं, जिससे आपकी पिज्जा की स्वाद और टेस्ट और भी बढ़ जाएंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से बच्चों को अगर आप बनाकर घर में हेल्दी पिज्जा देते हैं तो वो मार्केट की पिज्जा के लिए कभी भी जिद नहीं करेंगे और उन्हें काफ़ी पसंद आएगी। तो देखिए इस तरह से सारे वेजीज़ को आप इसके ऊपर सजा दीजिए। देखने से ही कितने खूबसूरत लग रहे हैं हमारे पिज्जा, और बनने के बाद और खाने के बाद तो फिर आप इसके टेस्ट को भूल ही नहीं पाएंगे। बस इसके ऊपर अब हम कुछ और भी मोज़रेला चीज़ को हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। बस ऊपर से आप जितना चीज़ डालना चाहे ऊपर से डालिए और इसे सजा लीजिए। तो इस तरह से हमने डाइस्ड मोज़रेला चीज़ लिया है। आप चाहे तो इस पर प्रोसेस चीज़ और भी कोई भी चीज़ हो आपके पास उसे लगा सकते हैं। बस इसके ऊपर थोड़ा सा हम ऑर्गेनो स्प्रेड कर देंगे और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे। फ्रेंड्स इससे पहले भी चीज़ पिज्जा की कुछ रेसिपीज़ मैं हेल्दी पिज्जा की रेसिपीज़ डाल चुकी हूँ अपने चैनल पर। मैं उसकी लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप ज़रूर जाके उसे देखिएगा। वो भी बहुत ही टेस्टी और हेल्दी पिज्जा है। बस हमारी पिज्जा बनने के लिए रेडी हो चुकी है। आइए इसे बेक कर लेते हैं। तो हमने तवे को पाँच मिनट पहले ही लो टू मीडियम फ्लेम पर ढककर इसे थोड़ा सा गर्म कर लिया है, मीन्स इसे प्री हीट कर लिया है। इसके ऊपर हम अपनी रोटी को रख देंगे और इसे अब हम ढक देंगे पाँच मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर, ताकि इसमें ऊपर से पूरे चीज़ मेल्ट हो जाए। तो बस लीजिए हमारी ये पिज़्ज़ा बनकर रेडी हो चुकी है, वो भी रोटी की। देखने से ही लग रही है ना कितनी टेस्टी और यम्मी, और खाने में तो बहुत ही लाजवाब और मज़ेदार है। आप इसे खाने के बाद मार्केट की भी पिज़्ज़ा भूल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ज़रूर अपने घर में इसे ट्राई कीजिएगा। चलिए इसे अब हम प्लेट में निकाल लेते हैं और इसकी पीसेस काट लेते हैं। तो देखिए कितनी टेस्टी और यम्मी बनी है। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो जल्दी से लाइक कर लीजिए, सबके साथ शेयर भी करिएगा। और जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह की लेटेस्ट वीडियो अगर आप हमेशा देखना चाहते हैं तो बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करिएगा, ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं अपलोड करूँ आपके नोटिफिकेशन पे सबसे पहले पहुँचे। तो लीजिए, हमारी बहुत ही टेस्टी यम्मी पिज़्ज़ा बनकर रेडी है। इस तरह से पीसेस को काटिए और गर्मा गर्म सर्व कीजिए। तो देखिए मैं आपको एक दिखाती हूँ इसे नज़दीक से, कितनी मज़ेदार बनी है। बैक साइड से भी मैं दिखाती हूँ, इसमें आपकी रोटी थोड़ी सी भी जलेगी नहीं। अगर आप रोटी को जब सेक रहे हैं तो नीचे बटर या घी भी हल्का सा लगा सकते हैं। देखिए पीछे साइड से, है ना, कितनी टेस्टी और मज़ेदार है। तो बस इस तरह से ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपकी roti pizza कैसी बनी है। और फ्रेंड्स, हमारे चैनल पे ज़रूर एक बार विज़िट कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सब रेसिपीज़ हैं, उन्हें भी वॉच कीजिए, देखिए और अपने घर में बनाइए, एंजॉय कीजिए। और कमेंट्स में बताइएगा कि आपको हमारी कौन-कौन सी रेसिपी सबसे अच्छी लगी। चलिए नेक्स्ट वीडियो इससे भी टेस्टी और।